Hey guys, welcome back to Invest Mindset. दोस्तों, एक दिन मोंटी, उसके पापा और उसके दादा साथ में बैठकर टीवी देख रहे थे। मोंटी की अभी अभी जॉब लगी थी और महीने के एंड में उसकी पहली सैलरी क्रेडिट होने वाली थी। तो इस सैलरी के साथ क्या करना है ये मोंटी अभी डिसाइड कर रहा था। तो उसने उसके पापा को कहा कि मैं अपनी पहली सैलरी के आते ही उसे stocks में इन्वेस्ट करूंगा और उसे लगा कि ये सुन के उसके पापा काफी खुश हो गए। लेकिन उसके पापा कहते कि ये stocks वगैरह सब सट्टा है, इतनी मेहनत से पैसे कमाएगा और फिर सट्टेबाजी करेगा। बेटा तो एक काम कर, अपनी सैलरी को उस सैलरी अकाउंट से निकाल के हमारे पर्सनल सेविंग्स अकाउंट में डाल दे और फिर जब वो एक बड़े अमाउंट में सेव हो जाए तब एफडी कर लेना। तो ये बात सुन के उसकी मॉम कहती है कि ये बैंक वगैरह भी आजकल भरोसे के लायक नहीं है और अब तो एफडी के इंटरेस्ट रेट भी कितने कम हो गए। बेटा एक काम करो, तुम अपनी सैलरी से गोल्ड खरीद लो। हमारे जमाने से हम गोल्ड में ही पैसा लगाते आ रहे, सोने का भाव हमेशा बढ़ता भी है, वो घर में सेफ भी रहेगा और जरूरत पड़ने पे काम भी आ जाएगा। और ये बात सुन के उसके दादा कहते हैं कि ये गोल्ड भी इतना अच्छा investment नहीं है, तो एक काम कर, कोई प्लॉट या घर खरीद ले और ईएमआई भर, कम से कम 20 साल में तेरा एक खुद का घर तो हो जाएगा। लेकिन मोंटी को इतना जल्दी लोन के चक्कर में पड़ना नहीं था, तो अब वो कंफ्यूज हो जाता है कि वो करे क्या। दोस्तों, ऐसी ही कोई चीज़ हम सभी अपने घरों में देखते होंगे, सिर्फ investing ही नहीं हर चीज़ में हमें अलग लोगों से अलग अलग ओपिनियन मिलती है और क्योंकि किसी ने भी किसी चीज़ में कोई सक्सेस अचीव नहीं की होती है तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें किसे फॉलो करना चाहिए। और इसी वजह से मेजोरिटी लोग जो मिडिल क्लास या poor फैमिली में पैदा होते हैं वो हमेशा वहीं रह जाते हैं। तो इसीलिए अगर आप एक rich फैमिली में बॉर्न नहीं हुए हो तो आप एक डिसएडवांटेज में हो, क्योंकि पर्सनल फाइनेंस का सब्जेक्ट हमारे स्कूल में होता नहीं है और ना ही कोई rich फैमिली के लोग आपको बैठ के उनके सीक्रेट्स बताएंगे कि वो वहाँ पे कैसे पहुंचे। इसीलिए ये book rich dad poor dad बहुत फेमस हुई थी और ये पर्सनल फाइनेंस की कैटेगरी में शायद नंबर वन बुक मानी जाती है। तो आज हम इसी ऑथर की ये दूसरी book Why Rich Are Getting Richer से कुछ इंपॉर्टेंट लेसन सीखेंगे। अब दोस्तों, इस बुक में कुछ ऐसे लेसन है जो अच्छे, लेकिन कुछ ऐसे लेसन है जो आपको financial freedom नहीं बल्कि financial डिस्ट्रक्शन के भी रास्ते पे लेके जा सकते हैं। तो इसीलिए आज की वीडियो में हम उन अच्छे लेसन्स के साथ उन दूसरे लेसन्स को भी स्टडी करेंगे जिसमें मेरी ओपिनियन अलग है, और मैं आप लोगों को अपना रीजन भी दूंगा कि क्यों मैं उस चैप्टर की एडवाइस को फॉलो नहीं करूंगा, क्योंकि इस चैनल के जरिए मेरा एम सिर्फ बुक की समरीज बना के अपलोड करना नहीं है बल्कि आप लोगों की financial freedom की जर्नी में हेल्प करना है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, इसका सेकेंड हाफ काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इस बात की मेरी गारंटी है, क्योंकि उसमें आपको wealth और financial freedom का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन सीखने मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, दुनिया में दिन पे दिन rich और poor लोगों के बीच का गैप बढ़ता जा रहा है, यानी rich लोग और ज्यादा अमीर बनते जा रहे हैं और मिडिल क्लास और poor लोगों का स्ट्रगल दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है। इसका रीजन ये है कि rich लोगों के पास थ्री ईज होते हैं, जो है education, एक्सपीरियंस और एक्सेस कैश। तो जब कोई बच्चा एक अमीर फैमिली में पैदा होता है तो उसको financial education दी जाती है। ये वो education है जो उसके dad उसे शाम को डिनर करते हुए देते हैं, ना कि स्कूल में। फिर धीरे धीरे करके वो अमीर dad अपने बच्चों को एक्सपीरियंस दिलाता है कि कैसे उन्हें अपने पैसों को मैनेज करना चाहिए, और फिर उस rich dad ने जितने भी पैसे अपनी लाइफ टाइम में कमाए होते वो उन बच्चों को मिल जाते। तो इस wealth क्रिएशन के गेम में उन्हें एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग हेड स्टार्ट मिलती है और फिर वहां से वो और ज्यादा अमीर बनते रहते। लेकिन जहां दूसरी तरफ मिडिल क्लास और poor लोगों की हम बात करें तो वो लाइफ टाइम तक सिर्फ पैसों के लिए काम करते रह जाते। तो अब सवाल ये उठता है कि rich लोग अपने बच्चों को ऐसी कौन सी education देते तो ऑथर के हिसाब से ये education बेसिकली तीन चीज़ों की होती है। सबसे पहली होती है investment, दूसरी है टैक्सेस और तीसरी है डेट यानी लोन। तो अगर हम सबसे पहली चीज़ की बात करें जो है investment, तो rich लोगों का सबसे ज़्यादा पैसा जहाँ लगा होता है वो होता है उनके बिजनेस में, जो या तो पब्लिक कंपनीज होती है जिसमें हम stock market के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं, या फिर उनकी प्राइवेट कंपनी होती है। क्योंकि rich dad poor dad में ऑथर का सबसे मेन लेसन यही था कि poor लोग जिंदगी भर पैसों के लिए काम करते रहते हैं और rich लोगों के लिए पैसा काम करता है। तो अगर आप एक जॉब करते हो तो आप भी stock market में इन्वेस्ट करके अपने पैसों को काम पे लगा सकते हो। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपको stocks में इन्वेस्ट करने के लिए एक investment अकाउंट ओपन करना है तो आप Upstox के साथ अकाउंट ओपन कर सकते हो, जो India के सबसे टॉप ब्रोकर्स में से एक है। Upstox के ऐप से आप investment और ट्रेडिंग आसानी से सीख सकते हो। फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस का भी ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। ये काफी सिंपल, अफोर्डेबल और ईजी टू यूज ऐप है जो सारे इंडियंस के लिए अवेलेबल है। चाहे आप एक न्यूबी इन्वेस्टर हो या एक्सपीरियंस ट्रेडर, Upstox आपकी जर्नी इस ऐप के जरिए काफी ईजी बना देता है। यहाँ पे आप market movers and shakers, fundamentals और सेक्टर्स के बेसिस पर stocks में स्कैन अपॉर्चुनिटीज डिस्कवर कर सकते हो। और यहाँ पे रिपोर्ट्स का भी फीचर अवेलेबल है, जहाँ पर आपको ऐप पर ही मार्जिन, ट्रेड और फंड की रिपोर्ट मिल जाती है। और यहाँ पे आपको क्यूरेटेड न्यूज सर्विस भी मिलती है, जहाँ आप अपनी सभी वॉच लिस्ट की कंपनीज का ट्रैक रख सकते हो। और इस ऐप की खास बात यह है कि ये काफी यूजर फ्रेंडली ऐप है, जहाँ पर इंस्टेंट विड्रॉवल यानी सिर्फ 15 मिनट्स में विड्रॉवल हो जाता है। यहाँ आपको investing और ट्रेडिंग की इन्फॉर्मेशन मिलती है, स्टॉक एनालिसिस के लिए fundamental data, call and trade facility और मार्जिन कैलकुलेटर भी अवेलेबल है। और यहाँ पे आपको maximum up to twenty rupees पर ऑर्डर तक का ही ब्रोकरेज चार्ज होता है। और अगर एडवांस फीचर्स की बात की जाए तो GTT orders, charts powered by trading view और वन टच ऑर्डर एंट्री भी है, जिसमें यूजर्स ऐप सेटिंग्स में जाके एक क्लिक ऑर्डर प्लेसमेंट इनेबल कर सकते हैं ताकि आपका ऑर्डर एक ही बटन में डायरेक्टली कंप्लीट हो जाए। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसका एक डेस्कटॉप वर्जन भी है, जिससे आप अपने कंप्यूटर से भी ट्रेडिंग या investing कर सकते हो। और इनका अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस पूरा ऑनलाइन है और वो भी बहुत ही फास्ट एंड ईजी। तो इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां जाके इसे चेक कर सकते हो। अब दोस्तों investment के ऊपर हमने बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं, उनकी प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अब हम अगले लेसन की तरफ बढ़ते हैं कि rich लोग अपने पैसों को कुछ इस तरह काम पे लगाते हैं जिससे उन्हें ज्यादा टैक्सेस ना भरना पड़े। अब दोस्तों आप में से बहुत लोग शायद अभी अर्न करना शुरू कर रहे होंगे या शायद इतना ज्यादा नहीं कमाते होंगे कि आपको बहुत टैक्स भरना पड़े और आप सोच रहे होंगे कि हमें टैक्स के बारे में सीख के क्या मिलेगा। लेकिन बाद में जब आपकी इनकम ग्रो होगी और तब आप इसे सीखने जाओगे तो आपको ये काफी डिफिकल्ट लगेगा। और अगर आप इसे अच्छे से समझ लो तो आप अपनी wealth का एक मेजर हिस्सा लीगली टैक्स में जाने से सेव कर सकते हो, क्योंकि India में मैक्सिमम टैक्स ब्रैकेट 30% का है और यूएस में 37% का है। फिर इसके ऊपर और भी दूसरे तरह के टैक्सेस होते हैं। तो ऑथर के हिसाब से इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप अमीर होने के बाद अपने टैक्सेस को सही तरह से मैनेज नहीं करते हो तो आप साल के 12 महीने में से 4 महीने गवर्नमेंट के लिए काम करते हो। तो इस टैक्स के सब्जेक्ट को मास्टर करने का सबसे सिंपल आंसर ये है कि आप अभी से टैक्स समझना और उसे फाइल करना शुरू कर दो।
फिर तीसरा लेसन है डेट। अब ये वाला पार्ट सबसे इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि ऑथर कहते हैं कि डेट दो टाइप्स के होते हैं, गुड डेट और बैड डेट। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बैड डेट की, यानी बुरे लोन की। एक छोटे से एग्जांपल से इमेजिन करिए कि आप एक मार्केट से गुजर रहे हो और आप देखते हो कि एक बहुत ही बढ़िया सा शू डिस्प्ले पे लगा हुआ है जिसपे सिक्स थाउजेंड रुपीज का टैग लगा है। लेकिन अचानक से आपको याद आता है कि आपके बैंक अकाउंट में उतने पैसे है ही नहीं, लेकिन आपके पास एक क्रेडिट कार्ड है जिसे आपने सिर्फ और सिर्फ इसीलिए लिया है ताकि आपको इमरजेंसी के टाइम पे वो काम आ सके। आप सोचते हो चलो ठीक है, मैं इसे बाय तो नहीं कर सकता, लेकिन कम से कम ट्राई तो कर सकता हूँ। तो आप उस स्टोर के अंदर जाते हो सिर्फ उसे ट्राई करने की नीयत से, लेकिन बाहर निकलते हो एक बॉक्स के साथ जिसमें वो शू होता है। अब दोस्तों ये पॉसिबल इसीलिए हुआ क्योंकि आपके पास वो क्रेडिट कार्ड था। तो इसे हम एक बैड डेट कहेंगे क्योंकि आपको उस शू की जरूरत नहीं थी, फिर भी आपने उसे बाय कर लिया। और अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं होता तो आप ये एक्सपेंस नहीं करते। और हो सकता है कि आप वो शूज के बाद एक जैकेट खरीद लो, फिर दूसरा कुछ, और इसी तरह आप एक आदत बना लो हर महीने सैलरी के आने से पहले ही उसे खत्म करने की, जो एक बहुत ही डेंजरस हैबिट है। और फिर अगर आप उस क्रेडिट कार्ड के बिल को टाइम पे पे नहीं करते हो तो बैंक आपको अच्छे से इंटरेस्ट और अलग-अलग फीस चार्ज करेगी जो आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आएगी, और फिर आप सोचते रह जाओगे कि आपकी ये financial प्रॉब्लम खत्म क्यों नहीं हो रही है। तो यहाँ पे हम में से मेजोरिटी लोग अग्री करेंगे कि ये एक एक्चुअली में बैड डेट है। लेकिन ऑथर कहते हैं कि गुड डेट नाम की भी एक चीज होती है जो एक ऐसा लोन होता है जो आपकी जेब में पैसा डालता है, यानी एक एसेट। क्योंकि ऑथर के हिसाब से जो भी चीज आपकी जेब में पैसा डालती है वो एसेट है, और जो आपकी जेब से पैसा लेती है वो एक लायबिलिटी है। तो ऑथर फैंटम इनकम का एक कॉन्सेप्ट हमें इस बुक में सिखाते हैं, जो उनके हिसाब से इस बुक का सबसे मेन लेसन है कि rich लोग ये फैंटम इनकम के कॉन्सेप्ट को यूज करते जो एक एक्टिव इनकम भी नहीं होती है और पैसिव इनकम भी नहीं होती है, ये फैंटम इनकम होती है। अब ये एग्जैक्टली होता क्या है इसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। इमेजिन करिए कि आपके पास एक करोड़ रुपए है और आप इन पैसों को प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहते हो और आपको एक करोड़ की एक प्रॉपर्टी मार्केट में मिल रही है। अब आप चाहो तो आप अपने पास रखे हुए उन पैसों से ये प्रॉपर्टी वन टाइम पेमेंट में खरीद सकते हो और उसे रेंट पे देके पहले ही मंथ से पूरा रेंटल इनकम एंजॉय कर सकते हो। लेकिन ऑथर कहते हैं कि अगर वो आपकी जगह होते तो वो ऐसा नहीं करते। वो बैंक के पास जाएंगे और उस प्रॉपर्टी को लोन पे लेंगे, जिसमें मान लो अगर डाउन पेमेंट ट्वेंटी परसेंट का है, यानी ट्वेंटी लाख रुपीस का, तो वो उस एक करोड़ की सेविंग से बीस बीस लाख करके पांच अलग अलग डाउन पेमेंट पे करेंगे, मतलब पांच प्रॉपर्टी लोन पे खरीदेंगे। इससे होगा ये कि उनको हर एक प्रॉपर्टी पे अस्सी अस्सी लाख का लोन देना होगा, लेकिन अब उनके पास पांच प्रॉपर्टी से रेंटल इनकम आ रहा है, जिससे अल्टीमेटली उनका कैश फ्लो बढ़ जाएगा। अब दोस्तों सुनने में ये आइडिया आपको काफी इंटरेस्टिंग लग रहा होगा, लेकिन आप लोगों को मैं इसका एक दूसरा साइड बताता हूँ। इस फैंटम इनकम के कॉन्सेप्ट में दो बड़ी प्रॉब्लम है। सबसे पहली तो ये कि अगर आप मार्केट में एक्चुअली में कोई प्रॉपर्टी लोन पे लेने के लिए जाते हो और फिर उसकी ईएमआई और रेंट को कंपेयर करोगे तो आपकी ईएमआई का पेमेंट हमेशा रेंट से ज्यादा होगा। जैसे मुंबई में अगर कोई प्रॉपर्टी एक करोड़ की है तो बीस साल के लिए उसका EMI payment almost eighty thousand rupees per month का होता है, और वैसी प्रॉपर्टी से रेंट आपको मैक्सिमम तीस से चालीस हजार का मिलेगा, मतलब आपको आधा ईएमआई अपनी पॉकेट से देना होगा। तो अगर आप बहुत सारी प्रॉपर्टी ऐसे लोन पे लोगे तो आप ये एक्स्ट्रा पेमेंट करोगे कैसे?
क्योंकि ऑथर ने बुक में उल्टा लिखा है कि रेंटल इनकम ज़्यादा मिलती है और ईएमआई कम होती है। लेकिन दोस्तों फिर भी हम मान लेते हैं कि आपको कोई प्रॉपर्टी बहुत सस्ते प्राइस पे मिल गई और उस पर इंटरेस्ट रेट भी बहुत कम है, तो हम दूसरी और सबसे मेन प्रॉब्लम की बात करते हैं जो है रिस्क। इसके लिए मैं आप लोगों को एक स्टोरी सुनाता हूँ। इमेजिन करिए कि एक ऐसा गेम है जहाँ हंड्रेड प्लेयर्स एरोप्लेन में एंटर करते हैं और उस प्लेन में हंड्रेड पैराशूट्स है, लेकिन उसमें से एक पैराशूट खराब है। फिर प्लेन जब जमीन से हजारों किलोमीटर ऊपर होगी तो इन सभी प्लेयर्स को रैंडमली एक पैराशूट मिलेगा और फिर इनको अपनी पैराशूट को लेके जंप करना होगा। तो जो 99 प्लेयर्स सर्वाइव कर जाएंगे उनको बहुत बड़ा इनाम मिलेगा। तो दोस्तों क्या आप ऐसा कोई गेम खेलोगे? दोस्तों इसका आंसर नो होना चाहिए, क्योंकि एक टाइप का सुसाइड गेम है। कोई भी समझदार इंसान ऐसा गेम नहीं खेलेगा, क्योंकि भले ही वो इनाम कितना भी बड़ा हो, लेकिन जो लॉस होने के चांस है वो कुछ ज़्यादा ही बड़ा है। हमारी जान चली जाने से बड़ा लॉस हमारी लाइफ में क्या हो सकता है? तो इसी तरह financial लाइफ में जो सबसे बड़ा लॉस हो सकता है वो financial डेथ होती है, यानी बैंक्रप्सी। अब इस बैंक्रप्सी का मतलब होता है कि आपको लोन बहुत ज़्यादा पे करना है और आपके पास उतने पैसे नहीं है या फिर उतने एसेट्स नहीं है, मतलब आपकी लाइबिलिटी ज़्यादा है और एसेट्स कम। ये हमारी financial लाइफ का सबसे बड़ा लॉस होता है जिसे आपको हर हाल में अवॉइड करना चाहिए। लेकिन अब आप लोग इमेजिन करिए एक आदमी है जिसको हम सनी बोलते हैं, वो बहुत सारी प्रॉपर्टीज खरीद लेता है सबके सब लोन पे इस फैंटम इनकम की स्ट्रेटेजी से, और कुछ सालों बाद कंट्री में कोई बड़ी प्रॉब्लम आती है, जैसे रिसेंटली लॉकडाउन लगा था। अब दोस्तों एक चीज़ हमको समझना चाहिए कि हम अपनी लाइफ टाइम में कोविड नाइन्टीन जैसे न जाने कितने सारे बैड इवेंट्स देखने वाले हैं, क्योंकि हिस्टोरिकली हर कुछ सालों में एक रिसेशन आता रहता है जिसमें अच्छे खासे लोगों को जॉब से निकाला जाता है और जो लोग अनप्रिपेयर्ड होते हैं तो वो अपने बेसिक चीज़ों के खर्चे भी पे नहीं कर पाते और वो अपने रेंट्स भी पे नहीं कर पाएंगे। लेकिन सनी को तो बैंक्स की ईएमआई टाइम पे पे करना ही पड़ेगा, क्योंकि बैंक सिर्फ तीन महीना रुकते हैं। अगर तीन महीनों तक सनी की ईएमआई की पेमेंट नहीं आती है तो बैंक अपना प्रोसीजर शुरू कर देंगे जिसमें वो उस प्रॉपर्टी को बेच के अपना पैसा रिकवर करते हैं। अब सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये प्रॉपर्टी बिल्कुल ऐसे टाइम पे सेल की जा रही है जब कोई अच्छा बायर ही मार्केट में अवेलेबल नहीं होगा, क्योंकि अभी तो रिसेशन चल रहा है। तो बेसिकली वो प्रॉपर्टी एक बहुत ही चीप प्राइस पे सेल होगी और बैंक के लिए मार्जिन ऑफ सेफ्टी आपका डाउन पेमेंट होगा। अब बहुत लोगों को लगता है कि रियल एस्टेट में आपका लॉस नहीं हो सकता और प्रॉपर्टी के प्राइस तो हमेशा बढ़ते रहते। सनी को भी यही लगता था, लेकिन उसको इसकी रियलिटी तब पता चली जब उसने ऐसे बुरे मार्केट के टाइम पे अपने ब्रोकर को कॉल किया तो उसको जवाब ये मिला कि सर अगर आपको अर्जेंटली सेल करना है तो आपको प्राइस नेगोशिएबल रखना होगा, क्योंकि मार्केट में फिलहाल अच्छे बायर्स अवेलेबल ही नहीं है। क्योंकि रियल एस्टेट एक बहुत ही इलिक्विड मार्केट है। आप stock market की तरह सुबह साढ़े नौ बजे अपने घर पे बैठे हुए मोबाइल ऐप से इसे सेल नहीं कर सकते। तो सनी की प्रॉपर्टी चीप प्राइस पे फोर्सफुली सेल हो गई है, लेकिन उसने जो ओरिजिनल अमाउंट पे लोन लिया था उसको तो वही अमाउंट भरना है, उसके साथ में पेनल्टी, लेट पेमेंट और इंटरेस्ट भी भरना है, जिसे वो ऑब्वियसली पे नहीं कर पाएगा क्योंकि उसका पूरा कैश फ्लो रुक गया है और रेंटल इनकम आना बंद हो गया है। तो इससे बिल्कुल एक डोमिनो इफेक्ट की तरह देखते ही देखते सनी की सारी प्रॉपर्टी सेल की जाएगी, जिससे वो काफी आसानी से बैंकरप्ट हो सकता है और उसकी लाइफ टाइम की मेहनत थोड़े से टाइम में बर्बाद हो सकती है। तो ये फैंटम इनकम का गेम खेलना एक तरह का financial सुसाइड का गेम है। इसीलिए दुनिया के सबसे सक्सेसफुल इन्वेस्टर लोन को लेके ये कहते हैं कि if you are smart you don't need it, And if you are dumb it will ruin you. क्योंकि जिस भी स्ट्रेटेजी में लोन इन्वॉल्व होता है वो शायद आपको जल्दी से टॉप पे लेके जा सकती है, लेकिन उससे डबल स्पीड में नीचे भी लेके आ सकती है। इसका रीजन ये है कि जिस भी स्ट्रेटेजी में एक साथ आपका पोर्टफोलियो जीरो होने का चांस होता है तो चांसेस है कि वो कभी ना कभी जीरो होगा ही। इसीलिए जब हम stock market में इन्वेस्ट करते और पोर्टफोलियो बनाते तो हम 10-15 कंपनीज अलग अलग सेक्टर से पिक करते हैं, ताकि अगर बुरे टाइम में 2-4 कंपनीज बंद भी हो जाती है तो आपकी बाकी कंपनीज सर्वाइव कर लेगी और लॉन्ग टर्म में ओवरऑल पोर्टफोलियो उन लॉसेस को रिकवर कर लेगा। तो इसीलिए जब आप कंपनी पिक करते हो तो ऐसी कंपनीज पिक करो जिसका डेट टू इक्विटी रेशियो कम हो, और जितने भी स्मार्ट सीईओ होते वो हमेशा हाई डेट से दूर रहते ताकि वो रिसेशन और बुरे मार्केट को भी इजीली सर्वाइव कर ले। क्योंकि चाहे आप कितने भी rich हो जाओ और कितने भी बड़े स्केल में बिजनेस कर लो, अगर आपकी स्ट्रेटेजी में लोन का एक बहुत बड़ा रोल है तो आपके जीरो होने के चांसेस रहेंगे। क्योंकि लोन का मेंटल मॉडल ये है कि any number multiplied by zero, no matter how big that number is, become zero. इसको हम काफी डिटेल में किसी दूसरे वीडियो में जरूर डिस्कस करेंगे और दूसरे मेंटल मॉडल्स के बारे में भी बातें करेंगे। लेकिन आज की वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि दोस्तों, poor रहने से भी बुरी चीज क्या होती है? क्या आप बहुत मेहनत करके अमीर हुए और फिर एक गलती से आप वापस poor हो गए क्योंकि आपको फाइनेंस का एक बेसिक मेंटल मॉडल नहीं मालूम था। तो इसीलिए फाइनली मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि rich लोग rich इसीलिए नहीं होते क्योंकि वो बस लोन लेते रहते और लोन पे ज़्यादा प्रॉपर्टीज खरीदते। लोग इसीलिए अमीर होते क्योंकि वो मार्केट में कोई वैल्यूबल चीज़ प्रोवाइड करते, जैसे कोई वैल्यूबल प्रोडक्ट की कंपनी स्टार्ट करते या वैल्यूबल सर्विस प्रोवाइड करते या वैल्यूबल कंटेंट ही सही। तो आपका अल्टीमेट गोल ये होना चाहिए कि आपकी जो नेटवर्थ है, यानी आपकी wealth और आपका investment पोर्टफोलियो, वो टाइम के साथ रिसेशन प्रूफ और बहुत स्ट्रांग बनता रहे, ताकि एक बार जब आप financial freedom अचीव करते हो तो आपको फिर लाइफ टाइम तक पैसों की टेंशन लेनी ही ना पड़े। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस कंटेंट से कुछ वैल्यू मिली है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि आपके लिए मैं ऐसे वैल्यूबल वीडियोस लाता रहूंगा। और आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि आपकी इस फैंटम इनकम के कॉन्सेप्ट को लेके क्या ओपिनियन है, क्योंकि दोस्तों सबकी अपनी अपनी ओपिनियन होती है, तो मैं आप लोगों की ओपिनियन जानना चाहता हूँ। और वीडियो को शेयर जरूर करना अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ, ताकि उनको भी ये financial education की नॉलेज मिल जाए। stocks में इन्वेस्ट करने के लिए Upstox की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करो, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करो। आपका वैल्यूबल टाइम देने के लिए thank you and good bye.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.